मशरूम की सब्ज़ी खाना किसे नहीं पसंद है तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल matar Mushroom के सब्ज़ी की रेसिपी। इस सब्ज़ी के साथ आप रोटी, पूरी, पराठे, नान किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं।
तो चलिए आज की मज़ेदार और सिंपल रेसिपी हम शुरू करते हैं।
matar Mushroom की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम मशरूम लिया है। इसे मैंने अच्छे से धो कर के ले लिया है। अब ये जो पीछे वाला हिस्सा है ना, उसे हम अच्छी तरीके से काट करके हटा लेंगे। उसके बाद ये बड़े वाले मशरूम के हम चार टुकड़े करेंगे और छोटे वाले मशरूम के हम दो टुकड़े करेंगे। मशरूम को आप अपने हिसाब से काट करके तैयार कर सकते हैं। आपको जैसा पसंद हो आप उस हिसाब से मशरूम को काट करके तैयार कर सकते हैं। और ये लीजिए, हमने मशरूम को काट करके तैयार कर लिया है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं हमने मशरूम को काट के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है। सारे मशरूम को अब हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा गर्म पानी डाल देते हैं। उसके बाद दो से तीन मिनट हम इसे इसमें रहने देंगे। उसके बाद हम इसे एक से दो बार अच्छी तरीके से धो करके ले लेंगे। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे कोई कढ़ाई या पैन रखें। अब हम इसमें सिक्स से सेवन टेबल स्पून हम इसमें सरसों का तेल डाल देंगे। साथ में यहाँ पे हमने वन टेबल स्पून जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता, हाफ टी स्पून हींग, बारीक कटा हुआ एक मीडियम साइज में हमने यहाँ पे प्याज इसमें डाल दिया है। चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे गोल्डन ब्राउन होने तक आप इसे भून लें। अब इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे डाल करके प्याज के साथ अच्छी तरीके से भून लेंगे। अब हम इसमें पाउडर मसाले ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया powder, half tablespoon red chilli powder. साथ में हम थोड़ा सा पानी इसमें डाल देते हैं ताकि मसाले जले ना। एक से दो मिनट हम इसे चलाते हुए भून लेंगे। उसके बाद हम इसे कवर कर देंगे दो से तीन मिनट। दो से तीन मिनट के बाद हमने इसका ढक्कन हटाया। ये आप देख सकते हैं मसाले कितने अच्छे से भुन चुकी है। अब यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज में पिसी हुई टमाटर इसमें डाल दिया है। मसालों के साथ इसे भी हम चलाते हुए अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसे एक से दो मिनट फिर से हम इसे कवर करेंगे। एक से दो मिनट के बाद ये आप देख सकते हैं मसाले से तेल बाहर आ चुकी है। मसाले अच्छी तरीके से भुन चुकी है।
अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और मसाले को थोड़ा ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून फैटी हुई दही। आप जब भी matar Mushroom की सब्ज़ी बनाए ना तो दही आप इसमें ज़रूर ऐड करें। दही डालने के बाद गैस को ऑन कर दें। उसके बाद इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट आप अच्छे तरीके से भूनते जाएँ, जब तक कि मसाले से ऑलमोस्ट तेल बाहर ना हो जाए। उसके बाद यहाँ पे हमने आधी कटोरी फ्रोज़न मटर लिया है, इसे डाल करके मसालों के साथ मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे हमने जो मशरूम को गर्म पानी में जो धो करके लिया था ना, उसे हम इसमें डाल देंगे। मटर के साथ इसे भी हम चलाते हुए भून लेंगे। अभी तक हमने इसमें नमक नहीं डाला है, टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डाल देंगे। उसके बाद चलाते हुए अच्छे से मिक्स करते हुए भूनते जाएँगे। साथ में डालेंगे वन टेबल स्पून कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करते हुए कवर कर देंगे तीन से चार मिनट। तीन से चार मिनट के बाद बीच-बीच में हम इसे एक बार इस तरीके से चला लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से बीच-बीच में आप चलाते हुए फिर से आप एक से दो मिनट कवर कर दें ताकि मशरूम अच्छी तरीके से पक जाए। और ये देखिए, ये आप देख सकते हैं सब्जी हमारी कितनी अच्छी लग रही है, कितनी टेम्पटिंग ये लग रही है। अब यहाँ पे हमने हाफ टेबल स्पून गरम मसाला इसमें डाल दिया है। दो से तीन मिनट हम इसे चलाते हुए भूनते जाएंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी इसमें डाल देते हैं। इसे डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। हमें मशरूम में इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। इसके बाद कवर करते हुए उबाल आने का वेट करेंगे। और ये लीजिए, उबाल इसमें आ चुकी है। ये आप देख सकते हैं matar Mushroom की सब्जी बन के बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, देखने में जितनी अच्छी लग रही है ना, खाने में उतनी ही टेस्टी है। अब इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसे डाल करके हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं सब्जी का टेक्सचर आप देखिए, ये कितनी अच्छी लग रही है।
सब्जी हमारी डन है। अब चलते हैं हम सर्व करने की लीजिए, रेस्टोरेंट जैसी matar Mushroom की सब्जी हमने घर पे बना के तैयार की है।
और ये प्रोसेस।
आप इस सब्जी के साथ रोटी, पूरी, पराठे, नान किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आप इसे जिसे भी खिलाएंगे ना तो सभी तारीफ़ें करते हुए थकेंगे नहीं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.